स्री राम चंद प्रशाद सिंग जी बहुत बहुत धन्यवाद उपस्वापती महोदे मैं तीन क्वेरी करना चाहूँगा माने मंत्री जी से पहला क्वेरी ये है कि इसमें दिया हुआ है कि किसी स्टेट में इंट्राइस स्टेट अगर रिवर में काम करना है उसमें खासरकर जो नदी जोडने की योजना है उसमें बिहार में कोसी मेची एक प्रजेक्ट है उसका जो पूरा का पूरा जो उसका कमांड एरिया उससे जो फाइदा होगा करीब दो लाख हेक्टेर का है तो माने मंत्री जी से मैं जानना चाहूँगा कि चुकि ये दो लाख हेक्टेर किसी चाहिए कोई छंता का प्रजेक्ट है तो क्या इसे केंद सरकार राष्ट्री योजना करूप में स्विकृत करेगी पहला तो ये है दूसरा ये है कि बिहार और जार्खन में बहुत सारी नदियां हैं बहुत सारे प्रजेक्ट्स हैं जो कई वर्सों से लंबित है उसके कारण ये भी है कि दोनों प्रदेशों का बटवारा होने के बाद कुछी सुच पेंडिनिक रह गए और उसमें खास करके जो नौर्थ कोई प्रजेक्ट है वो पेंडिनिक है तो क्या इस प्रजेक्ट को भी कें सरकार राष्ट्रिय योजनाक रूप में लेकर करके इसकी को बवस्था करेगी और तीसरा और सबसे जो अंतिम है बिहार सबसे ज़्यादा पीडित जो होता है जो कोसी में बाढ़ाती है नेपाल से और यह अंतराष्ट्रिय मुद्दा है तो मानिय मंत्री से मैं जानना चाहूँगा कि योग नदिया हमारी विहार में आती कोसी से उन पर हाई डैम प्रजेक्ट बनवा करके सिचाई और पावर सुभधाक उपलवद कराने के लिए क्या इसको भी नेशनल प्रजेक्ट के अनुप में लेगी यही मेरा क्वेश्चन है बहुत बहुत धन्यवाद राम चिंवाव इसी तरह पिन पॉइंटेड क्लिरिफिकेशन से इसमें पेक्षा की जाती है मानिस अदस्यों से